Hello guys, welcome to Achieve I A S. My name is Ayush Mithe. इस वीडियो में हम दो अप्रैल दो हज़ार बीस के the Hindu editorial analysis पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं हमारे पहले आर्टिकल से, वो है अनक्रिटिकल इंडोर्समेंट। सुप्रीम कोर्ट में हाल ही में कल ऑर्डर आया, सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर को ऑर्डर दिया और दो एस्पेक्ट निकल के आते हैं सुप्रीम कोर्ट के इस लिमिटेड इंटरवेंशन के। सबसे पहले तो बात किस क्या थी कि माइग्रेंट वर्कर्स जो थे, जिनका जो एक्सोडस था, यानी जो भीड़ थी, वो किस तरीके से हज़ारों की संख्या में निकले, फिर उनको कुछ दिन तक फंसे रहे, कुछ घंटों तक फंसे रहे, फिर उनको कहा जा रहा है कि स्टेडियम में रखा जा रहा है, जेल में रखा जा रहा है, कैद करके रखा जा रहा है, ढंग से बर्ताव नहीं किया जा रहा। तो सुप्रीम कोर्ट में बीच में इंटरवेन किया, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया, कहा कि सेंटर का जो रिस्पॉन्स है, पहले तो सेंटर का प्लान मांगा कि सेंटर कर क्या रही है इस चीज़ पे, और सेंटर के रिस्पॉन्स को जो है उन्होंने इंडोर्स कर दिया। क्या कहने का मतलब क्रिटिसिज्म किया और क्रिटिसिज्म नहीं किया, एक तरीके से सेंटर ने कहा कि जो फेक न्यूज़ हैं वो ये कोविड नाइन्टीन के समय में बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, तो कोविड नाइन्टीन पर डिस्कशन होना ही नहीं चाहिए पब्लिक के बीच में, ये सब सरकार ही करे बस। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है, हम ये जो डिस्कशन का राइट है ये हम हटा नहीं सकते, ये पब्लिक के पास ही रहेगा। लेकिन जिस तरीके से सेंटर काम कर रही है उसको जो है इन्होंने अलाउ कर दिया कि ठीक है, आप जिस तरीके से काम कर रहे हैं करते रहिए। लेकिन कोर्ट ने इंटरवेंशन किया, लिमिटेड किया, तभी तो मैं लिमिटेड बोल रहा हूँ क्योंकि सहमति तो दे दी, एक्सेप्टेंस दे दी, इंडोर्स कर दिया एक्शन, लेकिन कुछ बातें गाइडलाइंस यहाँ पे रखी। पहली बात तो पुलिस एक तो काइंडनेस बरते हैं, अथॉरिटीज़ अपने वर्कर्स को, उनके जो वर्कर्स इकट्ठे हुए हैं उनको इस तरीके से ट्रीट करे और उनकी फैमिलीज़ को अच्छे से ट्रीट करे। दूसरी, सरकार ने ये बोला कि फेक न्यूज़ की वजह से जो लोगों में पैनिक रिएक्शन काफ़ी ज़्यादा हो गया है और कहा जा रहा था कि व्हाट्सएप पे कि तीन महीने तक लॉकडाउन चलेगा, तो माइग्रेंट वर्कर्स जो थे वो थोड़ा भयभीत हो गए और अलग अलग राज्यों में जाने लग गए। तो केंद्र सरकार एक तरीके से कह रही थी कि हमारी गलती नहीं थी, ये तो इस तरीके से फेक न्यूज़ फैलाई गई थी कि उनको डर लगने लगा था। कोर्ट ने अनक्रिटिकली इसको एक्सेप्ट किया, लेकिन साथ में ये भी कहा, कोर्ट ने मीडिया को डायरेक्ट किया, न्यूज़ चैनल्स हैं, जो आपके पब्लिशिंग हाउसेज हैं, जो भी न्यूज़पेपर्स हैं, कि जो भी डेवलपमेंट देश में हो रहे हैं, जो भी काम हो रहा है, उसका ऑफिशियल वर्जन जो है वो पब्लिश किया जाए।
साथ में ऑफिशियल वर्जन, यानी ऐसा नहीं कि खुद के एक्सपर्ट्स बैठा लिए, खुद के जो है डाटा निकलवा लिया, खुद की एजेंसी चल रही, नहीं, सरकार क्या कह रही है उसी बातों को एक डिस्क्लेमर के साथ रखा जाए। और वो डिस्क्लेमर ये होगा कि सरकार का डाटा तो दिखाया जा रहा है, लेकिन पेंडेमिक पे फ्री डिस्कशन आप कर सकते हैं, इसमें इंटरफेरेंस सरकार का नहीं होगा। ये डाटा केवल आपके लिए एक तरीके से ऑफिशियल न्यूज़ और सच्चाई बताने के लिए लाई जा रही है। सॉलिसिटर जनरल जो है हमारे, उन्होंने अपना एक एडवाइस भी दी कोर्ट को कि क्या हम ये कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा कि एक डेली बुलेटिन भी लाया जाए। बुलेटिन जो होता है ना डेली, आज के दस समाचार बीस समाचार डेली के, उस हिसाब से कोविड नाइन्टीन बुलेटिन लाया जाए। कोर्ट ने कहा हाँ ये भी अच्छी बात है, ये भी कर दीजिए। मीडिया इंक्लूडिंग सोशल मीडिया एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनाए रखें और अनवेरीफाइड न्यूज़ फैले नहीं, इसकी जिम्मेदारी, ये सारा काम जो है मीडिया के ऊपर है। और जो भी पब्लिक सर्वेंट के इंस्ट्रक्शंस को नहीं मानते हैं या फिर गलत बातें फैलाते हैं तो उनको जो है सज़ा भी देनी चाहिए। अगर आप इसको इस तरीके से देखोगे कि ये सेंसरशिप पे जो है एक तरीके से उसको रोकने की कोशिश है, डायरेक्शन देने की कोशिश है, तो ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट कोर्ट ने गवर्नमेंट की जो बातें उनको समर्थन दे दिया, लेकिन साथ में कुछ गाइडलाइंस भी दे दी। ये चीज़ तो ऑब्वियस है, साफ नज़र आ रही थी कि जब लॉकडाउन हुआ चार घंटे पहले आठ बजे जो है मोदी जी ने अनाउंस किया, तो साथ में कुछ एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि प्लानिंग नहीं थी, स्टेट्स के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं था, लोगों में डर था कि वो कहीं छूट न जाए, पीछे पैसा नहीं बचेगा, खाना पीना नहीं बचेगा, उनकी फैमिलीज जो पीछे छूटी हुई हैं उनके लिए क्या होगा, पैसा कहाँ से भिजवाया जाएगा। तो ये चीज़ें थी जिस वजह से जो है लोग बाहर निकले थे। लेकिन कोर्ट ने फेक न्यूज़ वाले नैरेटिव को एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ व्हाट्सएप में फेक न्यूज़ फैलाई गई थी, इस वजह से ही मजदूर बाहर निकले थे, सरकार ने तो प्लानिंग पूरी तरीके से की थी। हालांकि कोर्ट के अप्रोच को welcome किया जाना चाहिए और कोर्ट का एक सबसे जो ऑर्डर का सबसे अच्छा फीचर ये था कि गवर्नमेंट ने कहा कोर्ट को कि गवर्नमेंट की अनुमति के बिना कोई भी डाटा, कोई भी किसी भी कोविड नाइन्टीन पे जो है रिपोर्टिंग नहीं किया जाए। कोर्ट ने जो है मना कर दिया कि नहीं, ऐसा नहीं है, ये राइट है लोगों का डिस्कशन करना, इसको आप हटा नहीं सकते। कुल मिला के सरकार जो है इन्फॉर्मेशन को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि गवर्नमेंट को भी एक्यूरेट डाटा प्रोवाइड कराने की ज़रूरत भी है और फेक न्यूज़ कंट्रोल करने की ज़रूरत भी है, लेकिन फिर भी इन्फॉर्मेशन कंट्रोल नहीं किया जा सकता। तो कोर्ट का ये जो रिस्पॉन्स था ये समझ में आता है।
पेंडेमिक को डील करने में, चाहे वो एक स्ट्रेटजी बनाने में हो, चाहे कोर्ट ने बताया किस तरीके से जो है मीडिया आउटलेट्स काम करेंगे डिस्क्लेमर के साथ। तो एक तरीके से ये ड्यूटी तो एग्जीक्यूटिव की है। हमारे देश में लेजिस्लेटिव, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव होते हैं, तो कोर्ट जुडिशरी जो हमारी है वो प्लानिंग नहीं कर सकती, वो गाइडलाइंस दे, वो बता सकती है इस तरीके से आपको काम करना है, ये होना चाहिए, ये ऑब्जेक्टिव है। गाइडलाइन बनाना और ये सब कुछ करना एग्जीक्यूटिव का काम है। लेकिन कोर्ट ने इंसानियत के नाते ये सब किया, ह्यूमैनिटेरियन डायमेंशन अगर चूज़ किया तो हम ये नहीं कह सकते कि एग्जीक्यूटिव की ड्यूटी में इन्होंने इंटरफेयर कर दिया, कि एग्जीक्यूटिव का काम था वो जुडिशरी ने कर दिया, जबकि ऐसा नहीं कर सकते। तीनों कोऑर्डिनेशन के साथ का, साथ काम कर सकते हैं, लेकिन एक दूसरे की ड्यूटी को नहीं निभा सकते कि एक की ड्यूटी वो कर। लेकिन फिर भी कोर्ट ने इंसानियत के नाते सब किया तो उसको welcome किया जाना चाहिए। और और भी अच्छी चीज़ें होती है अगर ये और भी सरकार से क्वेश्चन पूछते हैं, क्योंकि इन इस समय में, भय के समय में अकाउंटेबिलिटी ज़रूर तय होनी चाहिए। बियॉन्ड the blame game, देखो बात हो रही है निजामुद्दीन जो स्केयर हुआ, जिस तरीके से आप सबको पता है novel corona virus SARS CoV two फैला और लोग जहां इकट्ठे हुए तबलीगी जमात में, और फिर उसके बाद चार सौ लोगों को जो है सिम्टम दिखाई दिए, दिल्ली में उनको हॉस्पिटलाइज किया गया और ढाई सौ को पॉजिटिव आया, जिसमें से टेन जो है उनकी मृत्यु हो गई है। तो लार्ज स्केल जो कम्युनिटी स्प्रेड हुआ है इनके द्वारा डिफरेंट स्टेट्स में, ये बात भी जो है कही जा रही है। हेल्थ मिनिस्ट्री को पहले से ही पता था, हेल्थ मिनिस्ट्री ने लॉकडाउन से कुछ दिनों पहले, जब जनता कर्फ्यू हुआ था उससे कुछ दिनों पहले कहा था कि हेल्थ इमरजेंसी नहीं है, नोवेल कोरोना वायरस, घबराने की जरूरत नहीं है। उसी दिन ये इवेंट शुरू हुआ था और डब्ल्यू एच ओ और इक्यासी केसेस आ गए थे उस टाइम पे, और हेल्थ इमरजेंसी अभी भी हेल्थ मिनिस्ट्री ने घोषित नहीं की थी, और तब भी पता था कि इवेंट हो रहा है। डब्ल्यू एच ओ ने मार्च इलेवन को कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जो है कह दिया था। ऑर्गेनाइजेशन इस चीज़ के लिए अवेयर भी थे, ऑर्गेनाइजर भी अवेयर थे कि मलेशिया में इवेंट हुआ था जिसकी वजह से वहाँ पे केसेस बढ़ गए और पूरे देश भर में जो है और अलग अलग देशों में केसेस बढ़ गए। तो सबसे पहले तो जो ऑर्गेनाइजेशंस है उनको अपनी जिम्मेदारी लेनी चाहिए। दिल्ली सरकार इक्वली जिम्मेदार है इसके लिए। उन्होंने कुछ भी नहीं किया इस मीटिंग को रोकने के लिए, एक्सेप्ट उन्होंने एक ऑर्डर इशू कर दिया कि दो सौ से ज़्यादा जो लोग हैं वो इकट्ठे नहीं होंगे। प्रश्न ये उठता है कि राज्य सरकार को रोका किसने था? सेंटर की जो मार्च छः को जो एडवाइस आई थी कि मास गैदरिंग्स नहीं होनी चाहिए जब तक पेंडेमिक नहीं रुके, तो राज्य सरकार क्या कर रही थी इस डिस्ट्रेस टाइम्स में? इससे ऊपर की प्रायोरिटी क्या हो सकती है? चाहे वो रिलीजियस हो, नॉन रिलीजियस हो, भीड़ नहीं जमा हो सकती। इंडिया में पहला जब फर्स्ट केस आया तो वो आया नमस्ते ट्रंप टेली ट्रंप रैली हो रही थी। माइग्रेंट्स, अभी कुछ दिनों पहले आपने देखा कि फ्यू सिटीज़ में जा रहे थे, तो भीड़ जो है वो इकट्ठे हुई थी। रिलीजियस पर्पज़ हो, नॉन रिलीजियस पर्पज़ हो, हर तरीके से हर जगह भीड़ इकट्ठी हुई थी कहीं ना कहीं। लेकिन लॉकडाउन शुरू हुआ और उसके बावजूद भी कई पूजा की जो जगह स्थानें थी वो खुली थी, पॉलिटिकल इवेंट्स हुए थे। सी एम जो थे मध्य प्रदेश के, उनकी सेरेमनी में बहुत संख्या में लोग आए थे और वायरस जो है वो कई तरीके से पॉपुलेशन में फैल गया, इसलिए उनको कैंसिल और प्रिवेंट किया जाना चाहिए था। लेकिन इंडिया ये सब जानते हुए भी ये वायरस का फैल फैलाव जो हुआ है, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? यही पब्लिक जो गैदरिंग्स हैं, चाहे वो सी एम का इवेंट हो, चाहे वो जमात हो, चाहे वो कोई भी हो। South Korea, Singapore, Southern Italy, Spain में इस तरीके से ही फैला है। और मैं तो कहता हूँ जो लोग इस इवेंट को धर्म के चश्मे से देख रहे हैं वे लोग इक्वली जिम्मेदार हैं, क्योंकि धर्म के चश्मे से ना देख के बजाय इसको, मैं ऐसे नहीं कह रहा कि जिम्मेदार ना ठहरा जाए, जिम्मेदार ठहराया जाए ऑर्गेनाइजेशन के ऑर्गेनाइजर्स जो हैं उनको भी, अथॉरिटीज़ को भी, लेकिन अभी ये वक्त नहीं है और ये वक्त कभी नहीं है। अभी आपको केवल और केवल मुसीबत को हटाने में ध्यान लगाना है और सरकार को भी उसी चीज़ पे फोकस दिलाना है। अगर यह आप सब हिंदू मुसलमान करेंगे तो सारी राज सारी सरकारें जो हैं वो क्या चाहती, सरकार क्या करती, जो पब्लिक की डिमांड होती है, तो वो फिर जो है कम्युनल मुद्दों पे आ जाएंगी। तो अब मैं हाथ जोड़ के आप सबसे निवेदन करता हूँ कि कम्युनल चीज़ें, कम्युनल पॉलिटिक्स अभी मत लाइए और कम्युनल पॉलिटिक्स की जगह कभी नहीं होगी हमारी डेमोक्रेसी में। तो निजामुद्दीन जो इवेंट हुआ उसके बाद से सारे लोगों के कॉन्टैक्ट्स ढूंढे जा रहे हैं, क्वारंटाइन किया जा रहा है, टेस्ट किया जा रहा है, ट्रीट किया जा रहा है। इस चीज़ में जो है काफ़ी सफलता अथॉरिटी ने हासिल की, लेकिन अभी भी बहुत मुश्किल है। कई जगह देखा गया कि लोग जो है अपनी हिस्ट्री नहीं बता रहे कहाँ कहाँ उनसे मिले। साउथ कोरिया, सिंगापुर ने बताया किस तरीके से ट्रेसिंग होनी चाहिए, दिखाया करके कि चर्च में इवेंट हुआ था, चर्च में सिंगापुर में पता नहीं कहाँ हुआ था, तो उसकी वजह से जो है बहुत ज़्यादा संख्या में केसेस फैले थे। तो उन्होंने एग्रेसिवली जो है कॉन्टैक्ट ट्रेस करने की कोशिश की और कम्युनिटी में सब लोगों को पहचान लिया जिनकी संभावनाएं थी। तो अब जो शटडाउन का रिमेनिंग पीरियड बचा है अभी चौदह अप्रैल तक, उसको टेस्टिंग में ही ध्यान लगाना चाहिए। पुलिस लोगों को अंदर रख रख के थक गई, अब लोगों को खुद को समझना चाहिए, मास गैदरिंग नहीं होनी चाहिए। अब केवल टाइम टेस्टिंग का है, बस टेस्टिंग होनी चाहिए और टेस्टिंग जो है लिमिटेड कम्युनिटी लेवल तक पहुंचानी चाहिए। और लास्ट जो चीज़ है जो इंडिया अफोर्ड कर सकता है इस वायरस के लड़ाई में, कि मेरे हिसाब से शायद यहाँ पे can not आता, क्योंकि लास्ट थिंग जो इंडिया अफोर्ड नहीं कर सकता वो है कि रिलीजियस और क्लास कलर इसमें नहीं जाए। कम्युनिटी लीडर जो है वो रिस्पॉन्सिबल थे और साथ में गवर्नमेंट भी, चाहे वो दिल्ली सरकार हो चाहे वो दिल्ली पुलिस हो, इसमें रिस्पॉन्सिबल थे। हालांकि अभी सरकार के पास, अथॉरिटीज़ के पास टाइम है, वे सब कुछ कर सकती हैं और सरकार को, अथॉरिटीज़ को जो है जनता का भरोसा जीतना होगा और जनता को भी अपना समर्थन पुलिस अथॉरिटीज़ को देना पड़ेगा ताकि मिलकर वे काम कर सकें। ये आर्टिकल हम पढ़ेंगे, रिटर्न ऑफ the expert, लेकिन लास्ट में पढ़ेंगे। ये आर्टिकल है still no bull's eye in volume and trade, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये। The emergence of evidence of a rise in Indian defence exports also accompanied by a decline in imports is a welcome development through the reasons for both are not identical. Indian defence export बढ़ रहे हैं, इंपोर्ट घट रहे हैं, बहुत ही स्वागतनीय योग्य कदम है, लेकिन जो कारण है दोनों के लिए वो अभी पहचान में नहीं आए और सेम नहीं है। पहचान में आए हैं, सेम नहीं है पूरी तरीके से। एक रिपोर्ट आई थी, कुछ रिसर्च हुई थी Stockholm International Peace Research Institute के द्वारा, जिसमें उन्होंने बताया कि सन दो हज़ार नौ से दो हज़ार तेरह से दो हज़ार चौदह अठारह तक इंडियन डिफेंस इंपोर्ट घटे हैं, एक्सपोर्ट बढ़े हैं। अब एक तरफ तो आपको लगेगा कि वाह यार कितनी अच्छी बात है, मेक इन इंडिया की वजह से जो है एक्सपोर्ट बढ़ गए और कहीं ना कहीं इंपोर्ट हमारे घट गए क्योंकि हम ये सब है जो खुद मैन्युफैक्चर करने लग गए। ठीक है, बिल्कुल ऐसी चीज़ है, मेक इन इंडिया जो इनिशिएटिव है उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज बढ़ी हैं, इंडियन प्राइवेट एंटरप्राइजेज बढ़ी हैं, गवर्नमेंट ने इनको तवज्जो देना शुरू किया। दूसरा है ये इस वजह से तो ये एक्सपोर्ट बढ़ गए। दूसरा है कि कॉन्टैक्ट जो है कई बार कैंसिल हो जाते थे किसी भी अथॉरिटी के द्वारा जो हमको इंपोर्ट कर रही है, हमको बेच रही है, या इंडियन गवर्नमेंट खुद कैंसिल कर देती थी। और डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले मेक इन इंडिया की बात करते हैं जिसकी वजह से एक्सपोर्ट बढ़े। मेक इन इंडिया में डिफेंस प्रोसीजर आया, डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर, उसमें ये आया किस तरीके से डिफेंस एक्विजिशन होएंगे, किस तरीके से डिफेंस जो है यहाँ पे आगे बढ़ेगा, इंडिया की डिफेंस इंडस्ट्री आगे कैसे बढ़ेगी। नई प्रोक्योरमेंट कैटेगरी जोड़ी गई। डिफेंस प्रोसीजर जो था दो हज़ार सोलह में, इसमें ये था buy Indian indigenously design developed and manufactured. ठीक है, पूरी तरीके से इंडिजिनसली खरीदने की बात की जा रही थी, जो चीज़ इंडिजिनसली डिज़ाइन हो, डेवलप्ड हो, मैन्युफैक्चर्ड हो इंडियन अथॉरिटीज़ के द्वारा, वही जो है खरीदने की बात की जा रही। मेक प्रोसीजर जो है फिर चेंज हुआ और प्रोजेक्ट्स में कई तरह की जो है सहायता दी गई सरकार के द्वारा। जो दस करोड़ से आगे नहीं बढ़ रहे उनको ज़्यादा तवज्जो दी गई, जो इन जहाँ पे उनको गवर्नमेंट सपोर्ट मिल रहा है और जिनको एम एस एम ईज़ का सपोर्ट मिल रहा है, जो एम एस एम ईज़ खुद डिफेंस इक्विपमेंट्स बना रही है, तो जो तीन करोड़ से ज़्यादा नहीं है उनको जो है तीन करोड़ वाले प्रोजेक्ट्स को जो है सहायता दी जा रही है। तो दस करोड़ वाले जो प्रोजेक्ट्स हैं वो गवर्नमेंट फंडेड और तीन करोड़ जो है प्राइवेट फंडेड, ठीक है। तो इन इसके अलावा सरकार ने कुछ प्रोविजंस और इंट्रोड्यूस किए, प्राइवेट इंडस्ट्री प्रोडक्शन एजेंसीज को अलाउ किया कि ठीक है आप टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर सकते हो, पार्टनर्स बनाए उनको। और दो हज़ार सोलह से अगर दो हज़ार अठारह उन्नीस की बात करें तो प्राइवेट सेक्टर का जो शेयर है वो बढ़ा है सत्रह परसेंट या चौवन परसेंट। तो ये कुछ वजह हैं जिनकी वजह से हमारे एक्सपोर्ट में जंप आया है। टोटल रैंकिंग की बात करूं मैं, जो अपने मेंस के आंसर में आप डाल सकते हैं कि सौ बिगेस्ट आर्म्स प्रोड्यूसर की बात करूं दुनिया में सिपरी के अकॉर्डिंग, हमारी सेल जंप तो हुई है। हमारी जो सेल है अगर आप देखो दो हज़ार सोलह से सत्रह में सात परसेंट छः परसेंट बढ़ी है और टोटल हमारी सेल सत्रह में हुई थी दो हज़ार सत्रह में सात बिलियन डॉलर सेल बढ़ी हमारी, जंप हुई है। और लेकिन टॉप अगर हंड्रेड बिगेस्ट आर्म्स प्रोड्यूसर में देखूं, हमारे कुछ कंपनियों के स्थान भी हैं, जैसे इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज है हमारी, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है, और जो कि रेस्पेक्टिवली जिनकी रैंक आप देखोगे ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज की ट्वेंटी सेवन थर्टी सेवन है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की थर्टी एट है। और भी कंपनीज है हमारी, आपकी बेल हो गई, भारत भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड हो गया, भारत डायनेमिक्स लिमिटेड हो गया, ये सब जो है कंपनियां आगे हमारा आर्म जो है प्रोड्यूसर कर रही है, आर्म्स इक्विपमेंट्स प्रोड्यूस कर रही है, इस वजह से हमारे एक्सपोर्ट बढ़े। इंपोर्ट क्यों घटे हैं? इसके कारण ये नहीं है कि एक्सपोर्ट बढ़ गए तो इंपोर्ट भी घट गए। भाई हम जब खुद चीज़ें बनाने लगे तो हम इंपोर्ट क्यों करेंगे, ये चीज़ आप सोचते हो? नहीं, स्टार्टिंग में मैंने क्या बोला था, आइडेंटिकल नहीं है, रीजन सेम नहीं है। इंपोर्ट में अलग क्या बात हुई, यहाँ पे मेक इन इंडिया का तवज्जो नहीं दी जा रही, यहाँ पे इंडियन डिफेंस एक्विजिशन इसलिए गिरे हैं क्योंकि कैंसलेशन जो है काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स का हुआ है। इंडिया रशिया जॉइंट वेंचर की कोशिश की गई थी, Su fifty seven stealth fifth generation fighter aircraft बनाने के लिए कैंसिल हो गई। और कुछ प्रोजेक्ट्स भी कैंसिल हुए थे, दो हज़ार अठारह में भी हुए थे, दो हज़ार पंद्रह में भी हुए थे। दो हज़ार पंद्रह में तो एक सौ सत्ताईस आप देखोगे Rafale medium multi role combat aircraft खरीदने की बात थी the salt company से, जो छत्तीस एयरक्राफ्ट पे आके रुक गई। T ninety battle tanks, Su thirty combat, और ये अभी भी नहीं है, अभी भी इनकी डिलीवरी नहीं हुई। T twenty, T ninety battle tanks की और Su thirty combat aircraft delivery नहीं हुई, तो इंपोर्ट हुआ नहीं, इंपोर्ट नहीं हुआ तो यहाँ पे इंपोर्ट गिर गया। इस वजह से हमको लग रहा है कि एक्सपोर्ट बढ़ गए तो इंपोर्ट गिर गए, नहीं, एक्सपोर्ट तो बढ़ ही रहे no doubt make in India की वजह से, लेकिन इंपोर्ट इसलिए घट रहे हैं कि इसलिए नहीं हमने इंपोर्ट कम कर दिया, एक्सपोर्ट खुद के जो है कंपनीज पर डिपेंड रहना शुरू कर दिया, बल्कि प्रोजेक्ट से कैंसिलेशन काफ़ी ज़्यादा हुए हैं क्योंकि समय पे जो है डिलीवरी नहीं हुई, पोस्टपोन हो रहे हैं। इंडिया का डिफेंस मॉडल कई चैलेंजेस फेस करता है, मेक इन इंडिया आया उसके बावजूद भी, जैसे एस एम ईज जो हमारे हैं स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज, वो इंडस्ट्रियल मॉडल में अभी भी तवज्जो उनको नहीं मिली इतनी। और अगर आप देखोगे तो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस को काफ़ी ज़्यादा तवज्जो दी जाती है, पर प्राइवेट एंटरप्राइजेस को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जा रही। जैसे डिफेंस पब्लिक सेक्टर यूनिट्स आप देखोगे, भारत जो है इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिट्स मैंने बोला, डायनामिक्स लिमिट मैंने बोला, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स एरोनॉटिक्स लिमिट मैंने लिमिटेड मैंने जो बोला, ये सारी कंपनियां पब्लिक सेक्टर जो यूनिट्स हैं उनको प्राइवेट सेक्टर के ऊपर ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, जबकि मेक इन इंडिया है उसके बावजूद भी तो प्राइवेट सेक्टर हमारा अभी भी फूला फला नहीं है। तो ये सबसे बड़ा चैलेंज हमारे हैं। एक्सपोर्ट आप देखोगे तो एक्सपोर्ट बढ़े हंड्रेड परसेंट बढ़े, चालीस परसेंट जो है इंक्रीज आया है एक साल के अंदर अंदर दो हज़ार सत्रह अठारह से दो हज़ार अठारह उन्नीस में। अच्छी बात है, शुरुआत तो कांग्रेस के टाइम पे हो गई थी, लेकिन जब से मोदी जी आए हैं तब से इसमें और भी ज़्यादा बढ़ाव देखने को मिला है। ठीक है, धीरे धीरे अब जो है हम अच्छा, मोदी जी ने आके क्या किया, सबसे पहले बीजेपी ने जो है आई जब सरकार में, तो इन्होंने क्या किया, एनडीए ने क्या किया, इन्होंने ऐसे आइटम्स जो पहले एक्सपोर्ट नहीं किए जा सकते थे उनको एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, छोटे छोटे जो आइटम्स हैं, ठीक है, और एक्सपोर्ट जो है धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो गया। लेकिन वॉल्यूम और वैल्यू के स्टैंड पॉइंट से मैं देखूं तो इंडियन एक्सपोर्ट आज भी, इंडियन डिफेंस एक्सपोर्ट आज भी उतना नहीं है जितना होना चाहिए था। हाँ, एक आशा है हमको, एक उजाला नज़र आ रहा है कि बहुत अच्छा जो है ये काम कर रहा है, लेकिन ग्लोबली अनकॉम्पिटिटिव है, टक्कर नहीं दे सकते आज भी हम यू एस ए, रशिया, चाइना को। हम छोटी छोटी कंट्रीज़ को तो फिर भी भेज सकते हैं, लेकिन बड़ी बड़ी कंट्रीज़ के लिए हम टक्कर अभी भी नहीं है। तो इंडियन एक्स तो आज भी हम उनकी जो है आगे टिक नहीं सकते। तो इंडियन जो डिफेंस एक्सपोर्ट्स हैं उनको कई साल लग जाएंगे जब वो कोई एक्सटर्नल बायर्स उनको खरीदने लग जाएंगे। अभी हम खुद बना रहे हैं, खुद यूज कर रहे हैं और खुद चीज़ें बाहर भेज भी रहे हैं छोटी छोटी कंट्रीज़ को, लेकिन बड़ी बड़ी कंट्रीज़ और अच्छी तरीके से अट्रैक्टिव बनाने के लिए कई साल लग जाएंगे। हालांकि ग्रीन शूट्स यानी कई जो है अच्छी चीज़ें नज़र आ रही है इस सेक्टर में, यहाँ पे हम काम कर सकते हैं, इस जगह नहीं कर सकते, इस जगह कर सकते हैं। तो अभी तक ऐसा नहीं था जो अब आ रहा है, और इस अपॉर्चुनिटी को यहाँ पे फ़ायदा उठाना चाहिए। थिंकिंग नेशनल एक्टिंग लोकल, बात हो रही है किस तरीके से जो प्लानिंग इंस्टीट्यूशन है हमारा, जो SARS CoV two virus attack आया है और इसकी वजह से प्लानिंग इंस्टीट्यूशन पे जो हमारा प्लानिंग कमीशन हो, चाहे पहले प्लानिंग कमीशन था अब नीति आयोग है, इसमें सवाल उठ रहा है कि आखिर लोग कर क्या रहे हैं, किस तरीके से जो है यहाँ पे सब कुछ हो रहा है। अब मैं आपको ऊपर ऊपर से बता देता हूँ एक बार, क्योंकि इस आर्टिकल में सारी चीज़ें पढ़ने के लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। देखो, प्लानिंग हमारी पहले पहले प्लानिंग कमीशन थी, नीति आयोग आया, मोदी जी आए चुनाव जीत के दो हज़ार चौदह में, नीति आयोग आया। पहले प्लानिंग कमीशन और नीति आयोग में सबसे बड़ा फर्क यह है कि प्लानिंग कमीशन जो पहले था हमारा, उसको पैसे भी ग्रांट कर सकता था, अपनी मर्जी से प्रायोरिटी बना के प्रोजेक्ट्स में पैसे दे सकता था, लेकिन नीति आयोग अब ये नहीं कर सकता। तो अभी सवाल उठ रहा है कि नीति आयोग इस सिचुएशन में किस तरीके से अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है। क्या केवल एक तरीके से कंट्रोल रूम बन के रह गया है? क्या केवल एक तरीके से ये एडवाइस देने के लिए रह गया? क्या ये खुद अपनी मर्जी से कोई रिफॉर्म नहीं ला सकता? तो ये सारे सवाल उठ रहे हैं। क्यों उठ रहे हैं? क्योंकि पहले चीज़ तो प्लानिंग कमीशन के पास पैसे देने की पावर थी, ग्रांट करने की, नीति आयोग पे नहीं है। लेकिन फिर भी प्लानिंग कमीशन ने इतनी डेवलपमेंट नहीं कर पाया, तो इसका मतलब ये है कि पैसे देना जरूरी नहीं है। भाई नीति आयोग को भी अगर हम पैसे ग्रांट देने की पावर दे दें तो ये क्या गारंटी की नीति आयोग सफल हो जाएगा? अगर ऐसा होता तो प्लानिंग कमीशन भी हो जाता ना। तो नीति आयोग को पैसा देंगे उसके लिए सफल हो जाए ये चीज़ जरूरी नहीं है। हालांकि एक फैक्टर है, नीति आयोग को पावर देने चाहिए। जैसे चाइना में क्या हुआ, जो प्लानिंग कमीशन है पूरी तरीके से इनकम्पिटेंट है, सॉरी कम्पिटेंट है, अच्छे तरीके से काम करता है, कॉन्स्टिट्यूशनल रोल उसको मिला हुआ है, सरकार से इंडिपेंडेंट जुड़ के काम करता है, लेकिन रिफॉर्म्स अपनी मर्जी से ला सकता है। क्या हमारे देश में नीति आयोग ऐसा कर सकता है जहाँ पे उसको पैसे ग्रांट ग्रांट करने की पावर नहीं है, गवर्नमेंट अथॉरिटी से पूछ के उसको रिफॉर्म्स लेना पड़ता है? नीति आयोग ऐसा कर सकता है? और साथ ही साथ हमारे देश में जो सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि चुनाव पाँच साल में होते हैं, सरकार को वो काम करना पड़ता है जो पाँच साल में लोगों को खुश कर दे। शॉर्ट टर्म थिंकिंग यहाँ पे बनी हुई है। तो कई जगह कई कंट्रीज़ में यहाँ पे देखा गया, कोशिश ये की गई, जैसे कई कंट्रीज़ थी जिनमें एजुकेशन सिस्टम बहुत ख़राब था, तो उन्होंने चेक करने की कोशिश की वहाँ के एक्सपर्ट्स ने कि गलती कहाँ है। पता लगा कि हमारी थिंकिंग ही शॉर्ट टर्म है, लॉन्ग टर्म हमको सोचना पड़ेगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म जब हम सोचते हैं तो हम एजुकेशन हेल्थ पर ज़्यादा फोकस करते हैं, शॉर्ट टर्म में हम ऐसी चीज़ों पर फोकस करते हैं जो अभी जो अभी तो आपको मज़ा दे रही है, बाद में सज़ा देगी। ठीक है, लॉन्ग टर्म में हम इन्वायरमेंट पर सोचते हैं, गरीबों के लिए सोचते हैं, पुअर पीपल के लिए सोचते हैं। शॉर्ट टर्म में सरकार वोट बैंक के लिए सोचती है। ठीक है, तो इसलिए ज़रूरी है कि नीति आयोग को कॉन्स्टिट्यूशनल रोल मिले, इंडिपेंडेंस बढ़े और लॉन्ग टर्म थिंकिंग इसकी होए, क्योंकि ऑलराउंड डेवलपमेंट हमको चाहिए। एक आर्टिकल में सबसे इंपॉर्टेंट बात ये लिखी हुई थी कि ऑलराउंड डेवलपमेंट हो, मतलब इन्वायरमेंट की भी सोचे, पुअर पीपल की भी सोचे, सबकी सोचे, तो नीति आयोग कहा जा सकता है कि सक्सेसफुल हुआ है। तो केवल एक तरीके से ये सिस्टम रिफॉर्मर भी इसको होना चाहिए, कंट्रोल सेंटर और एडवाइजरी बॉडी बन के ये नहीं रह जाना चाहिए। नेशनल इसको सोचना चाहिए और लोकली इसको काम करना चाहिए। लोकली इसको जो है यानी ग्राउंड लेवल पे इसको काम करना चाहिए। ग्राउंड लेवल पे कहा जाता है कि नीति आयोग हो या प्लानिंग कमीशन हो, उनको उनकी इतनी जो है इतनी उनको नॉलेज नहीं थी ग्राउंड लेवल पे क्या काम होता है। The battle to set oil prices, देखो बात क्या हो रहा है, रशिया अभी कोविड नाइन्टीन की प्राइसेस गिर रही हैं, सॉरी कोविड नाइन्टीन की वजह से ऑयल की प्राइसेस गिर रही हैं, क्रूड ऑयल प्राइसेस जिस तरीके से क्रैश हो रही हैं, तो दो चीज़ें यहाँ पे सामने आती है। पहली बात तो ऑयल प्राइसेस गिरती कैसे हैं, ऑयल प्राइसेस सेट कौन करता है, तो दो चीज़ें होती हैं, एक तो सप्लाई डिमांड, दूसरा ओपेक। ऑयल की प्राइसेस सेट करने के लिए दो फैक्टर होते हैं, सप्लाई डिमांड और ओपेक। कोविड नाइन्टीन आया, चाइना ने अपना इंपोर्ट कम कर दिया तो डिमांड कम हुई, तो सप्लाई भी कम हुई, डिमांड कम हुई तो प्राइसेस भी गिरी।
ठीक है। दूसरा फैक्टर ओपेक, प्राइसेस गिर रही हैं तो कंपनियां ज़्यादा प्रोड्यूस करके क्या उखाड़ लेगी, ज़्यादा प्रोड्यूस भी करो पैसा भी नहीं मिले तो नुकसान झेलना पड़ेगा। तो ऑफिशियली जो प्राइसेस कम की जाती है वो ओपेक के द्वारा की जाती है, Organisation of Petroleum Exporting Countries, जिसके बारे में हम अभी पढ़ेंगे। ये चीज़ें आपके लिए जानना जरूरी है। OPEC, OPEC plus countries, OPEC और ओपेक ओपेक प्लस कंट्रीज में कौन कौन आता है हम देखेंगे, लास्ट में देखेंगे। लेकिन ओपेक प्लस कंट्रीज में देख लो रशिया आते हैं, जो कि ओपेक का ऑफिशियली मेंबर नहीं है, लेकिन ओपेक प्लस कंट्रीज इसलिए कहा जाता है कि ओपेक के साथ मिलकर जो है प्राइस एग्रीमेंट्स कर सकते हैं। डिबेट यहाँ पे चल रही है कि रशिया ने प्रोजेक्ट रशिया ने जो है प्रोडक्शन कट करने से मना कर दिया। भाई सऊदी अरेबिया जो लीडर है वो ओपेक का एक तरीके से इनफॉर्मल लीडर, वो प्रोडक्शन कट करने की इसलिए बात कर रहा है ओपेक की कंट्रीज के साथ मिलके। जब प्रोडक्शन कट कर देंगे, जब सप्लाई कम कर देंगे तो उनको नुकसान कम होएगा और हो सकता है प्राइसेस बढ़ जाए, क्योंकि किसी चीज़ की अगर सप्लाई ज़्यादा होगी तो प्राइसेस कम ही होगी, आपूर्ति ज़्यादा होगी तो प्राइसेस कम हो कम होगी, लेकिन आपूर्ति कम होगी तो प्राइसेस ज़्यादा हो सकती हैं। तो नुकसान में उठाने के लिए डिसीजन लिया गया कि प्रोडक्शन कट कर दो। तो ओपेक कंट्रीज प्रोडक्शन कट कर देंगी, ओपेक प्लस कंट्रीज अगर सहमति जता देगी तो रशिया भी, रशिया ओपेक प्लस कंट्री में आता है तो ऑफकोर्स उसको प्रोडक्शन कट करना पड़ेगा। रशिया ने इस मूव को रिजेक्ट कर दिया कि हम प्रोडक्शन कट नहीं करेंगे, लॉस उठा लेंगे, नुकसान उठा लेंगे, प्रोडक्शन कट नहीं करेंगे। वजह वजह यह है कि जब प्रोडक्शन कट किया जाता है तो जो गैप आया मार्केट में, भाई मान लो फॉर एग्जांपल इतना जो है तेल प्रोड्यूस होता था, मान लो सौ बैरल फॉर एग्जांपल, जिनमें अगर सऊदी अरेबिया ने आधा कर लिया, रशिया ने कम कर लिया और मान लो जो है सबने प्रोडक्शन कट कर लिया, ओपेक और ओपेक प्लस कंट्रीज ने मान लो जो है सौ सौ बैरल वो करते थे प्रोड्यूस, वो सारे मिलकर प्रोडक्शन कट करके अस्सी पे आ गए, तो बीस बैरल जो है वो कौन करेगा, जो ओपेक और ओपेक प्लस कंट्रीज में नहीं आते लेकिन तेल प्रोड्यूस करते हैं, जैसे यू एस ए। यू एस ए वो मार्केट शेयर खींच लेगा, यू एस ए नुकसान उठा लेगा, बीस बैरल अब वो प्रोड्यूस करने लग जाएगा। प्राइसेस गिर रही है, यू एस ए को क्या टेंशन प्राइसेस की, थोड़े समय के लिए नुकसान उठा लेगा लेकिन मार्केट शेयर तो मिल रहा है। तो यू एस ए के पास मार्केट शेयर नहीं जाए, रशिया इसलिए प्रोडक्शन कट नहीं कर रहा। तो दोनों में टसल चल रही है, रशिया में और ओपेक ओपेक कंट्रीज में, सऊदी अरेबिया में। सऊदी अरेबिया कह रहा है कम कर दो, अब सऊदी अरेबिया यू एस ए का पार्टनर है तो हो सकता है वो खुश हो थोड़ा मार्केट शेयर यू एस ए को जाने में, लेकिन रशिया तो नहीं है। तो ये टसल इन दोनों में चल रही है। हालांकि ये दोनों की टसल जो है ये भारत के लिए नुकसानदायक बिल्कुल भी नहीं है। ऑयल प्राइसेस अगर गिरते हैं, प्रोडक्शन कट होता है तो अच्छी बात है, रशिया नहीं भी करता लेकिन ओपेक कंट्रीज करती है तो भी अच्छी बात है, प्रोडक्शन कट होगा।
तो यहाँ पे अब तेल की प्राइसेस ऑलरेडी गिर रही हैं, तो तेल की प्राइसेस ऐसा तो है नहीं कि प्रोडक्शन कट करने के बाद अपने आप बढ़ जाएंगी। कोविड नाइन्टीन जब तक है जब तक गिरेंगी, और तेल की प्राइसेस गिर रही हैं। हर एक डॉलर पे एक डॉलर की जब प्राइसेस, अभी सत्ताईस डॉलर पर बैरल है। बैरल कुछ नहीं होता, टैंक होता है, टंकी होती है, टंकी होती है ना जिसमें तेल होता है, क्रूड ऑयल, वो उसको बैरल बोलते हैं। तो उसकी रेट होती है दो हज़ार आठ दो हज़ार नौ में एक सौ सैंतालीस डॉलर पर बैरल रेट थी, आज सत्ताईस डॉलर पर बैरल आ गई, सत्ताईस, इतना कम। तो एक डॉलर भी कम होता है ना तो दस हज़ार करोड़ का फ़ायदा भारत को होता है। अब देख लो कितना फ़ायदा होगा। हालांकि सरकार के ऊपर है, सरकार हो सकता है कि सस्ता तेल जो बाहर से आ रहा है उस पर कस्टम ड्यूटी लगा दे, एक्साइज ड्यूटी लगा दे, फिर वो हमको फिर भी महंगा मिले। लेकिन सरकार को उससे फ़ायदा होगा कि एक्साइज ड्यूटी जो लगाई सरकार ने वो सरकार के पास जाएगी और सरकार डेवलपमेंट में खर्च कर सकती है। और हो सकता है सरकार एक्साइज एक्साइज ड्यूटी नहीं लगाए और तेल जैसा जिस कीमत में आ रहा है उसी कीमत में बेच दे, तो हमको फ़ायदा होगा कंज्यूमर्स को। तो दो दो तरफ से फ़ायदा हो सकता है। लेकिन कुछ नुकसान मैंने आपको बताया था कि ऑयल प्राइसेस अगर गिरती हैं तो ग्लोबल जो ऑयल मार्केट कंपनीज हैं उनमें जो हमारे वर्कर्स काम कर रहे हैं उनको नौकरियों से निकाला जा सकता है। शेयर मार्केट गिरते हैं, ग्लोबल मार्केट गिरता है, तो हमारी इकोनॉमी में भी नुकसान होता है। तो ये पूरा जो था ये समस्या थी, ठीक है, ये हो रहा है। ओपेक और ओपेक प्लस कंट्रीज क्या होती है अब हम देखेंगे। हुबेई से लेसन्स, हुबेई जो प्रोविंस है चाइना का, जहाँ पे वुहान शहर है जहाँ से फैला था, वहाँ पे बताया जा रहा है किस तरीके से हमको उसे सीख लेनी चाहिए। जैसे केसेज आते गए, जितने केसेज आते थे उतना जो है चाइना आगे आके उतने वर्कर्स डिपोर्ट कर देता था, उतने वर्कर्स जो है ये उस जगह पे भेज देता था। हॉटस्पॉट इसने पकड़ लिए थे और स्टार्ट टेस्टिंग बहुत एग्रेसिवली की थी। चाइना का एक सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि चाइना सेंट्रल अथॉरिटी है, तो चाइना को लोकल लेवल पे काम करने में कई समय लग जाता है, इससे कम समय भारत को लगता है, क्योंकि भारत के पास डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास इतनी पावर है कि डिस्ट्रिक्ट में एक सौ चौवालीस सेक्शन एक सौ वन फोर्टी फोर लगा सकता है और कोशिशें कर सकता है कि लोग जो बाहर नहीं निकले। एक डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास अनलिमिटेड पावर होती है। हाँ, बस सेंट्रल गवर्नमेंट को बीच बीच में जो है वो सारी चीज़ें अकाउंटेबल वो रहे कि वो जो भी जिस तरीके से काम कर रहा है, लेकिन पावर होती है, तो भारत इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकता है और भारत ने उठाया। राजस्थान जो पहला राज्य था जिसने लॉकडाउन किया, कुछ जिलों में भी पहले से जो है सेक्शन एक सौ चौवालीस लग गए थे। तो ये डिसेंट्रलाइजेशन का एक फ़ायदा है। उसका फ़ायदा उठाते हुए हमको एग्रेसिव अभी स्क्रीनिंग, टेस्टिंग और हॉस्पिटलाइजेशन करना चाहिए, और यही जो चीज़ थी वो चाइना में इसकी वजह से रिजल्ट निकल के आया। The return of the expert, expert return कर रहे हैं, रिटर्न मतलब आ रहे हैं, कहाँ आ रहे हैं? न्यूज़ चैनल पे, मीडिया में, फैक्ट्स के तौर पे, व्हाट्सएप पे। देख नहीं रहे हो किस तरीके से व्हाट्सएप पे डॉक्टर्स की वीडियो शेयर हो रही है, फेक न्यूज़ आनी बंद हो गई है, फेक न्यूज़ पे सजा मिलती थी। फेक न्यूज़ बढ़िया है, देखो फेक न्यूज़ नहीं आएगा ना तो देश में दो तरह से फ़ायदा होगा, एक तो लोगों का ध्यान नहीं भटकेगा, सरकार काम पे ध्यान देगी और कम्युनल पॉलिटिक्स नहीं होगी, हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान नहीं होगा। हमारे देश को केवल यही चीज़ें जो बर्बाद करके रख दी है।
देश को सरकार भी वही करती है जो आप चाहते हो। तो सरकार, अगर आप सरकार को एजुकेशन पे, हेल्थ पे फोकस करवाना चाहोगे ना, तो सरकार गारंटी से करेगी, गारंटी से करेगी। लेकिन सरकार को ये करने के लिए आपको सबसे पहले इस चीज़ पे फोकस लाना पड़ेगा। सरकार बुरी नहीं है, आपकी आपकी खुद की जो सोच है, जिस तरीके से हम काम कर रहे हैं वो बुरा है। तो कोविड नाइन्टीन के कई फ़ायदे हैं, नुकसान तो बहुत हुए हमको। कुछ फ़ायदे अगर मैं बताऊं, जैसे नेचर, प्रकृति अपने आप में लौट रही है। कई जगह देखा गया डॉल्फिन लौट लौट के आ रही है जहाँ पे नहीं आती थी, टर्टल्स आ रहे हैं, पोल्यूशन बिल्कुल कम है, एयर क्वालिटी सुधरी है। साथ ही साथ फेक न्यूज़ का बिल्कुल खात्मा हो गया। फेक न्यूज़ अब कोविड नाइन्टीन पे कोई शेयर नहीं कर सकता, तो कहीं किसी भी चीज़ पे शेयर नहीं कर सकता, वरना उसको सज़ा मिल सकती है। टीवी न्यूज़ चैनल पे जहाँ पे पार्टी के स्पोक्स पर्सन को बुलाया जाता था, दस पार्टी के पॉलिटिक्स स्पोक्स पर्सन को बुला लिए, लड़वा रहे हैं, ठीक है, गालियाँ बक रहे हैं, लड़ रहे हैं एक दूसरे से, मतलब नहीं निकला डिबेट का। अब आप देखो न्यूज़ चैनल पे expert, doctors, police officers, authorities, ठीक है, एक्सपर्ट्स जो है लोट लोट के आ रहे हैं। तो इनकी जरूरत हमको क्यों पड़ी एक्सपर्ट की? क्योंकि मुसीबत का समय है। एक्सपर्ट तभी काम आए ना जब मुसीबत है। इतने सालों से आपने एक्सपर्ट को नकारा, इकोनॉमिस्ट को नकारा, पॉलिसी जो एक्सपर्ट्स है वो कभी भी न्यूज़ चैनल पे नहीं आते थे, इनको नहीं लाया गया। क्यों? क्योंकि मुसीबत नहीं है। अब मुसीबत आ रही है तो अब इकोनॉमिस्ट भी आगे आ रहे हैं, RBI को भी तवज्जो दी जा रही है, अब एक्स डॉक्टर्स, हर एक डॉक्टर को तवज्जो दी जा रही है, है ना। तो एक्सपर्ट जो यहाँ पे लौट के आ रहे हैं, ये एक तरीके से फैक्ट्स का रिटर्न है, ट्रूथ का रिटर्न है, एक्सपर्ट्स का रिटर्न है। चलिए, सबसे बड़ा ये था कि लोग जो हैं, अब इस आर्टिकल में कुछ बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं। सबसे पहले तो ये बताते हैं कि एक एक्सपर्ट क्या होता है। एक्सपर्ट वो होता है जो कॉन्स्टेंटली किसी फील्ड में माहिर हो जाता है। इसके लिए उसको समय दर समय काम करना पड़ता है, पेशेंटली वेट करना पड़ता है, और ऐसी स्किल उसको लानी पड़ती है कि दूसरों को सिखा सके, दूसरों को पढ़ा सके। साइकिल चलाने वाला जरूरी तो है नहीं कि दूसरों को भी साइकिल चलाना सिखा सके। जो सिखा दे वो एक्सपर्ट, जो सिखा दे वो एक्सपर्ट। तो एक्सपर्ट ऐसे बनते हैं जो दूसरों को सिखा दे, जो टीचिंग्स के। अब ऐसा तो है नहीं कि एक समय में एक एक साल में आ गई, निरंतर प्रयास, निरंतर मेहनत करने में आती रहती हैं। तो एक्सपर्ट ऐसे बनते हैं। और एक्सपर्ट्स की जो यहाँ पे स्किल्स आजकल जिस तरीके से न्यूज़ चैनल के द्वारा, इंटरनेट के द्वारा फैली जा रही है, न्यूज़ चैनल तो नहीं, इंटरनेट के द्वारा, सोशल मीडिया के द्वारा वीडियोज़ नहीं आती यूट्यूब पे, इक्कीस दिन में ये सीखे, दस दिन में ये सीखे, पाँच दिन में ये चीज़ करना सीखे, स्किल सीखे। तो पेशेंस हमारे ख़त्म करते जा रहे हैं इंटरनेट, गूगल, विकीपीडिया। तो एक्सपर्ट्स की चैलेंज सबसे बड़ा ये था कि एक तो सोशल मीडिया, इंटरनेट जो है उनकी ज़रूरत कम पड़ गई, अब लोग अपने आप ही जो है सीख रहे हैं, एक्सपर्ट की ज़रूरत ही नहीं पड़ती।
तो इसको भी हमको ओवरकम करना पड़ेगा और एक्सपर्ट्स को हमको आगे लाना पड़ेगा, विश्वास हमको रखना पड़ेगा। अभी मोदी जी ने भी और हेल्थ मिनिस्टर ने बार बार आके कहा कि अंधविश्वास हटाइए, र्यूमर्स को हटाइए, फैक्ट चेक करिए, फेक न्यूज़ मत फैलाइए। अच्छी शुरुआत है। अब डॉक्टर्स एक्सपर्ट्स आगे आ रहे हैं मेडिकल कॉलेजेस में, अब फैक्ट के तौर पे जो है चेकिंग की जा रही है। सरकार ने फेक न्यूज़ पे बिल्कुल लगाम लगा दी है। तो कहीं ना कहीं सब अच्छा हो रहा है, नेगेटिव के साथ पॉजिटिव भी आ रहे हैं। बस अपने आसपास गरीबों का ख्याल रखिए, मजदूरों का ख्याल रखिए। कोई राह जाता आता दिख जाए राहगीर तो उसको खाना खिलाइए, बिस्किट खिला दीजिए, लेकिन ख्याल रखिए। सरकार पे ही सारी जिम्मेदारी मत ठोकिए, आप भी इंसान हैं, अपनी इंसानियत निभाइए। गाइस ये थी हमारी वीडियो, thanks for watching, जय हिंद। अच्छा, ओपेक और ओपेक कंट्रीज प्लस कंट्रीज़ के बारे में आपको बता देता हूँ। ये ओपेक कंट्रीज़ हैं, ध्यान रखिए। सऊदी अरेबिया, साउथ अमेरिका में वेनेजुएला और इक्वेडोर दो कंट्रीज़ हैं जो कि ओपेक के मेंबर हैं। कई बार पूछ लेते हैं कि साउथ अमेरिका में कौन सी कंट्रीज़ हैं जो कि ओपेक की मेंबर है, ठीक है, तो वेनेजुएला और इक्वेडोर है। बाकी कंट्रीज़ आप देख सकते हैं, अल्जीरिया, लीबिया, नाइजीरिया, ये हमारे Telegram चैनल पे हैं। आप हमारे Telegram चैनल पे Achieve I A S पे जाके ओपेक सर्च करेंगे तो आपको इसके बारे में मिल जाएगा और ओपेक प्लस कंट्रीज़ के बारे में भी आपको जो है जानकारी मिल जाएगी। ओपेक प्लस कंट्रीज़ आपको मैं बताऊं, बगदाद कॉन्फ्रेंस में क्रिएट हुई थी नाइनटीन सिक्सटी में। Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia और वेनेजुएला। इसको आप याद कर सकते हैं विस्की से, विस्की, जैसे वी से वेनेजुएला, आई से ईरान, एस से सऊदी अरेबिया, के से कुवैत और आई से इराक, विस्की, ऐसे याद रख सकते हैं आप, ठीक है। बाकी नॉन ओपेक कंट्रीज़ वो कंट्रीज़ होती हैं जिनको जो क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट करती है लेकिन वो ओपेक कंट्रीज़ में नहीं आती, ओपेक ग्रुप में वो नहीं जुड़ी हुई, लेकिन क्रूड ऑयल तो एक्सपोर्ट करती ही है। ओपेक प्लस कंट्रीज़ होती हैं, कंट्रीज़ हैं Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, Russia, South Sudan, Sudan and Sudan. तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। गाइस ये थी हमारी वीडियो, thanks for watching, जय हिंद, God bless you all.